हेलो फ्रेंड्स, आप सबका फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ronit H S S C में कॉलेज और यूनिवर्सिटी एग्जाम से जुड़ी हुई एक नई अपडेट के साथ। तो फ्रेंड्स, मेरे जितने भी दोस्त C B L U university Bhiwani से स्टडी करते हैं या फिर उससे जुड़े हुए किसी कॉलेज में स्टडी करते हैं, तो उन सब के लिए न्यूज़ आ गई है कि उनके एग्ज़ाम जो है वो सत्रह तारीख से कंडक्ट करवाएगी यूनिवर्सिटी और जितने भी कॉलेज हैं वो सब, और आपके एग्ज़ाम ऑनलाइन होंगे। फिर चाहे आप बीएससी फर्स्ट सेमेस्टर में हो, बीकॉम में हो, एलएलबी में हो, बी फार्मेसी में हो, बीए में हो, बीकॉम यानी आपका फर्स्ट सेमेस्टर के जितने भी कोर्स हैं उन सब के लिए DATE SHEET जारी कर दी है यूनिवर्सिटी ने। आपकी आज यूनिवर्सिटी ने जारी की है date sheet, no date sheet आपकी जारी की है। तो फ्रेंड्स, जितने भी स्टूडेंट्स थे जो वेट कर रहे थे कि यूनिवर्सिटी हमको प्रमोट कर देगी, तो उन सब के लिए ये बैड न्यूज़ है। जिन्होंने अपनी स्टडी छोड़ दी थी उन सब के लिए बहुत ही बैड न्यूज़ आई है आज यूनिवर्सिटी की तरफ से। लेकिन हमने अपनी जो पीछे अपलोड की गई दो वीडियो में बताया था कि यूनिवर्सिटी आपके एग्जाम कंडक्ट करवाएगी, तो फ्रेंड्स उसी को लेकर आपकी DATE SHEET जारी कर दी गई है। मेरे जितने भी फ्रेंड्स थे C B L U university Bhiwani या फिर उससे जुड़े हुए जितने भी कॉलेज में स्टूडेंट्स थे, उन सब के लिए आज एक बड़ी अपडेट आई है यूनिवर्सिटी की तरफ से। आपकी नो DATE SHEET आज जारी की है यूनिवर्सिटी ने। तो फ्रेंड्स, किस किस कोर्स की DATE SHEET जारी हुई है, आपके एग्जाम कब है, एग्जाम टाइमिंग क्या है, पेपर कोड क्या है, तो फ्रेंड्स वो सब जानेंगे आज की हमारी इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर ले, वीडियो लाइक कर दे ताकि आपको आगे आने वाली वीडियो अपडेट तुरंत मिल सके हमारे चैनल के माध्यम से। तो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो। देखते हैं किस किस कोर्स की DATE SHEET जारी हुई है, क्या आपकी DATE SHEET जारी हुई है या नहीं हुई। तो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं ये video.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
तो फ्रेंड्स, फर्स्ट जो DATE SHEET है वो C B L U university Bhiwani ने जारी की है। एक ही DATE SHEET, मतलब एक ही जो पी डी एफ है उसमें DATE SHEET जारी की है cblu Bhiwani ने। तो फर्स्ट DATE SHEET है चौधरी बंसीलाल यूनिवर्सिटी भिवानी की तरफ से, जो आपके एल एल बी ऑनर्स का कोर्स है फर्स्ट ईयर का। जितने भी स्टूडेंट है L L B honours first year के, उन सब की DATE SHEET जारी कर दी है। आपके एग्जाम यूनिवर्सिटी जून में है, मतलब कंडक्ट करवाएगी और दस बजे से लेकर और बारह बजे तक आपके एग्जाम होंगे, यानी सुबह दस बजे से दोपहर बारह बजे तक। दस के बाद ग्यारह और बारह, यानी दो घंटे का आपका एग्जाम है। अठारह तारीख से आपके एग्जाम शुरू हैं। आप देख सकते हैं, मैं धीरे धीरे ऊपर करता हूं। ये आपकी DATE SHEET है, आप नोट कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो। मैंने यहाँ पर रोकी हुई है कुछ देर, वरना आप वीडियो को स्टॉप करके भी अपनी DATE SHEET जो है नोट डाउन कर सकते हैं। तो ये L L B honours first year की DATE SHEET थी। जितने भी फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं एल एल बी ऑनर्स के, उनकी ये DATE SHEET है। दस से बारह आपके एग्जाम कंडक्ट करवाएगी यूनिवर्सिटी। इसके बाद जो सेकेंड DATE SHEET यूनिवर्सिटी ने जारी की है वो है बी सी ए फर्स्ट जो सेमेस्टर के जो मेन कोर्स है उसकी। रीअपियर की DATE SHEET नहीं है ये, मैं आपको बता दूं क्लियरली कि ये मेन कोर्स जो आपका रेगुलर का है उसकी सिर्फ DATE SHEET है। उसके बाद है B C A first semester. B C A बोले तो bachelor of computer science, bachelor of computer science की थ्योरी DATE SHEET है ये।
और दस से बारह भी आपका भी एग्जाम दस से बारह ही है और अठारह तारीख से ही आपके एग्जाम शुरू हैं। ये आपका पेपर कोड है, ये फिर आपका किस चीज़ का पेपर है वो है पीसी सॉफ्टवेयर, मैथमेटिक्स किसका है वो है, और फिर ये आपका कोर्स का नाम तो बी सी ए हो ही गया। तो फ्रेंड्स आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये आपकी DATE SHEET है, आपके चार एग्जाम होते हैं आपको पता होगा, उसके बाद आपकी प्रैक्टिकल भी होती है। तो फ्रेंड्स ये B C A first semester के जो कोर्स हैं, bachelor of computer application, sorry पहले गलत बोल दिया था, बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन, उसके ये जो कोर्स हैं वो हैं। तो इसके बाद आपने नोट डाउन कर ली होगी। इसके बाद जो थर्ड DATE SHEET है वो है बी बी ए फर्स्ट सेमेस्टर। तो B B A first semester main की DATE SHEET है, इसका एग्जाम भी यूनिवर्सिटी दस से और बारह ए एम के बीच ही कंडक्ट करवाएगी। अठारह तारीख से ही आपके एग्जाम शुरू है। ये आपकी यहाँ पर पेपर I D दी गई है और ये आपका पेपर कोड और ये आपका किस जो सब्जेक्ट है उसका पेपर है वो यहाँ दिया गया है। तो फ्रेंड्स अगर आप नोट डाउन करना चाहें तो आप इसे भी नोट डाउन कर सकते हैं, वीडियो आप पुश करके फिर नोट डाउन कर सकते हैं। इसके बाद आपका जो नेक्स्ट जो DATE SHEET जारी की गई है यूनिवर्सिटी की तरफ से, फोर्थ DATE SHEET, वो है आपकी B pharmacy first semester main की। ये भी आपका ऑनलाइन ही होगा, दस से बारह पी एम इसका भी टाइमिंग है और अठारह जून से ये आपका एग्जाम कंडक्ट करवाएगी यूनिवर्सिटी। ये आप देख सकते हैं, नोट डाउन कर सकते हैं। इसके बाद जो फिफ्थ DATE SHEET है, फिफ्थ DATE SHEET आपकी है B S C मैथ्स ऑनर्स की। जो B S C मैथ ऑनर्स के जितने भी स्टूडेंट हैं उन सब के ये जो जो कोर्स हैं उनके, जो आप समझते हैं कि एल्जेब्रा हो गया, कैलकुलेशन हो गया, सॉलिड ज्योमेट्री हो गई, जितने भी आपके एग्जाम होते हैं बी एस सी मैथ में, मैथमेटिक्स में, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। आपके नो एग्जाम होंगे, तो आप ये DATE SHEET भी नोट डाउन कर सकते हैं वीडियो पुश करके। अगर आप वीडियो पुश नहीं कर सकते तो मैं नीचे लिंक दे दूंगा, वहां पर वहां पर जाकर आप वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो फ्रेंड्स इसके बाद जो DATE SHEET है वो DATE SHEET है आपकी six date sheet B S C first semester की। B S C first semester के बहुत से स्टूडेंट हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं, तो जितने भी मेरे फ्रेंड्स हैं उन सबको मैं बता दूं कि आपके एग्जाम अठारह तारीख से यूनिवर्सिटी कंडक्ट करवाने वाली है। तो आपके एग्जाम सुबह यानी दो सुबह नहीं है आपके एग्जाम, आपके एग्जाम यूनिवर्सिटी दोपहर ढाई बजे और फिर दोपहर ढाई से साढ़े चार बजे तक आपके एग्जाम यूनिवर्सिटी जो है वो कंडक्ट करवाएगी। तो बी एस सी के जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो अपनी DATE SHEET यहाँ से नोट डाउन कर सकते हैं, वरना मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा आपको, आप वहाँ से डाउनलोड करेंगे तो बेटर होगा, क्योंकि आप वीडियो में अच्छे से देख नहीं पाएंगे, इसलिए आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। सेवन्थ DATE SHEET है जो बीकॉम फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट है उनकी। इसके बाद बी ए की DATE SHEET है। तो बीकॉम फर्स्ट सेमेस्टर के जितने भी स्टूडेंट हैं उनके एग्जाम सुबह आपका एग्जाम है दस से और बारह बजे के बीच आपका एग्जाम होगा। अठारह जो तारीख है उससे आपके एग्जाम है वो चालू है। आप यहाँ पर कोर्स देख सकते हैं, अपनी DATE SHEET यहाँ पर आपकी मेंशन है बीकॉम के जितने भी स्टूडेंट हैं उनकी। इसके बाद है बी ए के।
तो फ्रेंड्स बी ए के जितने भी फ्रेंड्स थे जिनको वेट था कि एग्जाम होंगे या प्रमोट होंगे, तो उन सब के लिए ये बहुत ही बैड न्यूज़ है कि आपको प्रमोट नहीं किया जाएगा इस बार, because university ने पहले बोल दिया था, जो वी सी है उन्होंने पहले बोल दिया था कि आपको इस बार एग्ज़ाम देने पड़ेंगे, आपको प्रमोट नहीं किया जाएगा। तो फ्रेंड्स आपके ये एग्ज़ाम हैं, आप देख सकते हैं आपका फर्स्ट एग्ज़ाम सत्रह तारीख से शुरू है, यानी जितने भी कोर्स पहले ऊपर बताए जा चुके हैं उनके एग्ज़ाम अठारह तारीख से थे, लेकिन आपके एग्ज़ाम सत्रह तारीख से हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि आपका एग्ज़ाम दस बजे से बारह बजे के बीच होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका जो पेपर है वो किस चीज़ का है और यहाँ पर आपका कोर्स का नाम दिया गया है। आप नीचे डिस्क्रिप्शन से DATE SHEET डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद आपकी सबसे लास्ट DATE SHEET है वो है L L B honours fifth year, जो पाँच साल की होती है L L B honours B A, उसकी ये DATE SHEET है। आप ये नोट डाउन करना चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं। अठारह तारीख से आपके एग्जाम शुरू हैं। और फ्रेंड्स इसके बाद बात आती है कि यूनिवर्सिटी ने ये DATE SHEET कब जारी की। तो यूनिवर्सिटी ने ये DATE SHEET जो है वो कल जारी कर दी थी। जितने भी आपके कॉलेज के ग्रुप हैं उनमें DATE SHEET लगभग आपके पास आ गई होगी, लेकिन जो ऑफिशियल साइट है उस पर DATE SHEET आज अपलोड की गई है। आज बात करें तो लगभग अब से लगभग आधे घंटे पहले जो DATE SHEET है वो अपलोड की गई है यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर। मैंने नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से जो वीडियो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो सॉरी आप जो DATE SHEET है वो डाउनलोड कर सकते हैं। आगे आने वीडियो वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको जो आंसर शीट है, जो ऑनलाइन एग्जाम देनी है, उसके लिए आपको आंसर शीट कैसे अपनी जो है आंसर देने हैं। आपको कल वीडियो मिल जाएगी कि आप कैसे पढ़ें कि आपका जो एग्जाम है वो क्लियर हो जाए। फिलहाल इस वीडियो में आपको DATE SHEET के बारे में ही बताना था। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप DATE SHEET डाउनलोड कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो लाइक कर दे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a good day.